अब हम आपको बताते हैं, कि प्रेजन्टेशन में टेक्स्ट को डुपलिकेट किस तरह किया जाता है। टेक्स्ट को डुपलिकेट करने के लिए हम कौपी और पेस्ट के टूल इस्तेमाल करते हैं। मसलन हमने कोई टेक्स्ट लिखा जैसे वर्चुल युनिवर्सिटी अब हम इसकी एक और डुप्लिकेट तयार करना चाहते हैं इसके लिए हम सबसे पहले इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं अब हम इसको कॉपी करते हैं इसके लिए आपको होम टेब में ये टूल नज़र आ रहा है जिसे हम कॉपी टूल कहते हैं अब हम इस पर यानि कॉपी टूल पर क्लिक करते हैं या कीबोर्ट से कंट्रोल प्लस सी प्रेस करते हैं हमारा टेक्स्ट जो हमने सिलेक्ट किया हुआ है कॉपी हो गया है अब हम इसे paste करना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें paste tool का सहारा लेना पड़ेगा. इसके लिए भी हमें दुबारा home tab की तरफ जाना होगा. Copy tool के बिलकुल साथ ही बाएं तरफ हमें ये tool नजर आ रहा है. इसे paste tool कहते हैं. Use cut and paste option to move text within the presentation. इससे पहले हमने सीखा कि किसी भी text की duplicate किस तरह तयार की जा सकती है. आईए हम आपको बताते हैं कि किस तरह cut or paste tool को इस्तेमाल करके text को एक जगह से खत्म करके दूसरी जगह ले जाया जा सकता है. हम यहां तीन lines में text लिखते हैं, जैसा कि आपको screen पर नजर आ रहा है. अब अगर हम चाहते हैं कि पहली line का text वहां से खत्म होकर तीसरी line में आ जाये, तो उसके लिए हम cut और paste tool की मदद लेते हैं. इसके लिए हमें home tab में copy tool के ऊपर ये tool नजर आ रहा है. इसे हम cut tool कहते हैं. सबसे पहले हम पहली line के text को select करते हैं. इसके बाद हम cut tool पर click करते हैं. या keyboard से control X को press करते हैं. जैसे ही हम cut tool पर click करते हैं, तो हमारा selected text यानि पहली line वहां से खत्म हो जाती है. अब हम चाहते हैं के यही line सबसे आखिर में आ जाए, तो हम cursor को आखरी line पर ले जाते हैं. अब हम home tab पर मौजूद paste tool पर click करते हैं. या हम keyboard से control V को press करने से भी cut शुदा text paste कर सकते हैं. ये देखिए, जैसे ही हम paste tool पर click करते हैं, तो हमारा text जो के हमने पहली line से खत्म किया था, वो सबसे आखिर में आ गया है. इस तरह हम cut और paste tool को इस्तेमाल करके, text को एक जगह से खत्म करके, दूसरी जगह ले जा सकते हैं. डिलीट दा सिलेक्टिट टेक्स्ट अब हम देखते हैं कि PowerPoint में सिलेक्टिट टेक्स्ट को किस तरह डिलीट किया जा सकता है? सबसे पहले हम यहाँ कोई text लिखते हैं, मसलन हम यहाँ software टाइप करते हैं. अब text को सिलेक्ट करने के लिए हम माउस की मदद से इस पर double click करते हैं. यह देखिए हमारा text सिलेक्ट हो गया है. अब हम आपको बताते हैं कि इसको डिलीट कैसे किया जा सकता है? कीबोर्ड पर मौजूद डिलीट बटन की मदद से हम सिलेक्टिट टेक्स्ट को डिलीट कर सकते हैं ये देखिए हमारा सिलेक्टिट टेक्स्ट डिलीट हो गया कॉपी, मूव, डुप्लिकेट दी इमेज़ेज प्रिजन्टेशन में इमेज को इंसर्ट करना तो हम आपको पहले ही बता चुके हैं इसी तरीके से आप एक इमेज इंसर्ट कर ले इमेज को डुप्लिकेट करने के लिए हम कॉपी और पेस्ट के टूल इस्तेमाल करते हैं जैसा कि हम text को duplicate करने के लिए करते हैं। मसलन हमने कोई image insert किया, जैसा कि आप screen पर देख सकते हैं। अब हम इसकी एक और duplicate तयार करना चाहते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले इस image को mouse की मदद से select करते हैं। जब हम mouse image के ऊपर लेकर जाते हैं, तो हमारे सामने ये एक निशान बन जाता है, जिसके चारों तरफ arrows बने हुए हैं। अब हम जैसे ही image पर click करते हैं, तो image के इर्दगिर्द दाइरे बन जाते हैं, जिसका मतलब ये है कि हमारा image select हो गया है। अब हम इसको copy करते हैं, जिसके लिए हमें पहले की तरह home tab की तरफ जाना पड़ेगा। आपको home tab में ये tool नजर आ रहा है, जिसे हम copy tool कहते हैं। अब हम इस tool पर यानि copy tool पर click करते हैं, हमारा image जो हमने select किया हुआ है, copy हो गया है। अब हम इसे paste करना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें paste tool का सहारा लेना पड़ेगा। इसके लिए भी हमें दोबारा home tab की तरफ जाना होगा। पेस tool से भी आप वाकिफ हैं। जैसा के हम आपको पहले बता चुके हैं। अब हम जैसे ही इस पर click करते हैं, तो ये देखिए, हमारे image की एक और duplicate बन गई है। इस तरहा हम image की किसी भी presentation के अंदर, copy और paste tool की मदद से duplicate तयार कर सकते हैं। इसके अलावा ये ही काम हम mouse को right click करके copy और paste की मदद से भी कर सकते हैं। अब हम text formatting के लिए home tab पर मौजूद font toolbox के बारे में सीखेंगे। font. सबसे पहली option जो आपको इस toolbox में नजर आ रही है, उसे font कहते हैं। ये एक drop-down box है। इस छोटी triangle या arrowhead पर click करने से ये नीचे की तरफ खुल जाता है और आपको बहुत से font names नजर आते हैं। ये वो तमाम fonts हैं जो आपके computer system पर मौजूद है। आप अपनी मर्जी से अपनी पसंद का font चुन सकते हैं। ताके अपनी presentation को एक अच्छी और खुबसूरत look दे सकें। दूसरी option जो आपको नजर आ रही है वो font size है। यहां भी आपकी पहली option की तरहा एक triangle या arrowhead नजर आ रही है। इसको click करने पर आपको मुख्तलिफ font sizes digits की सूरत में मिल जाते हैं। जिनको आप अपनी जरूरत के मताबिक मुन्तखिब कर सकते हैं। increase or decrease font size. Increase size यह option भी font size की तरहा काम करती है। इसमें आपको दो आइकॉन नजर आते हैं। एक बड़ा A और दूसरा छोटा A। बड़े A पर click करने से यह आपके selected text को दो दरजे या चार दरजे तक बढ़ा देता है। मसलन, अगर आपके text का size 12 है और आप बड़े A पर click करते हैं, तो इसका size 14 हो जाएगा। और अगर आप मसलसल ऐसा करें, तो PowerPoint इस text का size 20 होने तक बतदरीज 2-2 का इजाफा करता रहेगा। लेकिन जब इसका size 20 हो जाएगा, तो इजाफा 4 दरजे हो जाएगा। मिसाल के तौर पर अगर font size 20 हो, तो आपके बड़े A को click करने पर इसका size 24 हो जाएगा। यहाँ आपको small A या छोटा A नजर आ रहा है। इस पर click करने से ये बड़े A के मुखालिफ काम करेगा। मसलन अगर font size 32 है, तो इसको click करने पर ये 4 दरजे छोटा हो जाएगा, यानि इसका size 28 हो जाएगा। और अगर font size 20 है, तो छोटे A को click करने पर ये 2 दरजे छोटा हो जाएगा, यानि इसका size 18 हो जाएगा। Clear the Formatting इस icon की सूरत कुछ यूँ है, कि एक बड़ा A और एक छोटा A और इसके साथ eraser या rubber का निशान है। जैसा कि इसका नाम है Clear the Formatting, इससे साफ जाहर है कि ये selected text पर applied formatting को साफ कर देता है। First करें, अगर आपने selected text का font size बड़ा या छोटा किया है, या उसे underline, italic, bold या कोई और format apply किया है। तो इस icon पर click करने से ये तमाम formatting खत्म हो जाएगी, जैसा कि आपने इसे पहली मर्तबा लिखा था। Bold ये icon English Alphabet B जैसा होता है। इस पर click करने से ये आपके selected text को bold करता है। Bold आपके text को नुमाया करता है। ये option इसलिए इस्तिमाल होती है कि जब आप अपनी presentation में किसी लफ्स या line पर जोर देना चाहते हैं, या देखने वालों को मुतवज्जे करने या अलफास को नुमाया करने के लिए आप अपनी presentation में bold का इस्तिमाल कर सकते हैं। Italic ये icon English Alphabet I जैसा होता है, लेकिन ये एक तरफ जुका हुआ होता है। Selected Text पर इसके इस्तेमाल से वो टेक्स्ट एक तरफ जुक जाता है, जिससे वो दूसरे टेक्स्ट से नुमाया दिखाई देता है। Underline Underline icon English Alphabet U की शकल का होता है, लेकिन इसके नीचे एक लाइन लगी होती है। ये option Selected Text के नीचे एक लाइन लगा देती है, जिससे वो टेक्स्ट नुमाया हो जाता है। Shadow Shadow की option आपके Selected Text को नुमाया करती है। जैसा के इसका नाम Shadow है, इसके इस्तिमाल से आपके Selected Text के नीचे एक साया बन जाता है, जिससे आपका टेक्स्ट दूसरे हिस्से से मुनफरिद नज़र आता है। इस icon की शकल English Alphabet S की मानिंद होती है, और इसके नीचे इसका साया भी नज़र आता है। Strike Through के icon की सूरत यू होती है, जैसा के English के पहले तीन alphabets, यानी छोटे A, B, C और उनके दर्मियान एक line लगी होती है। वैसे तो computer की दुनिया में Strike Through बहुत सी चीजों के लिए इस्तमाल होता है, लेकिन हम PowerPoint में text formatting सीख रहे हैं, इसलिए हम text के हवाले से बात करेंगे। Bold, Italic, Underline की तरह, Strike Through भी text को नुमाया करने के लिए इस्तमाल होता है। Character Spacing के icon की सूरत English के Alphabet A, V की तरह की होती है, लेकिन इसके नीचे Double Head Arrow होता है। जब हम computer में किसी भी application software में कोई text लिखते हैं, हर एक application software Alphabet characters के दर्मियान एक default space रखता है। लेकिन आप इस space को कम या ज्यादा कर सकते हैं। इस icon के साथ भी एक triangle होती है, जिस पर click करने से एक drop-down menu खुल जाता है, जिसमें आपके पास ये options होती हैं। जैसा के very tight, tight, normal, loose, very loose, more spacing, आप इन में से कोई भी option हस्बे जरूरत इस्तेमाल कर सकते हैं। Case इस option के icon की सूरत भी बड़े A और छोटे A की तरह होती है। इसके जरीए आप अपने लिखे और selected text का case तबदील कर सकते हैं। Case से मतलब यह है कि अगर आपने English में कुछ लिखा है और वो छोटे characters में है तो बजाए इसके कि आप caps lock on करके उसे दुबारा लिखें। आप इस option के साथ उसको बड़े characters में तबदील कर सकते हैं। इस icon के साथ भी एक triangle होती है जिस पर click करने से आपको मुख्तलिफ option महया की गई है जिनको आप अपने जरूरत के मताबिक इस्तमाल कर सकते हैं। font color के icon की सूरत English के पहले alphabet A की तरह होती है और इसके नीचे एक color बार होती है। इसके साथ भी triangle होती है जिस पर click करने से एक color palette जाहर होती है। इसमें मुख्तलिफ रंग होते हैं जिनको आप अपनी मर्जी से अपनी जरूरत के मताबिक इस्तमाल कर सकते हैं। इसके अलावा font toolbox में आपको नीचे की तरफ एक तिर्चा arrow नजर आ रहा है जिसको click करने पर आपको एक dialogue box नजर आता है। इसमें तकरीबन वो तमाम options होती हैं जो हमने अभी सीखी हैं। सिर्फ दो-तीन options का इजाफा है जिन्हें हम अभी सीखेंगे। अंडरलाइन type इस option में आपको अंडरलाइन के मुख्तलिफ डिजाइन्स नजर आ रहे हैं जिनको आप अपनी जरूरत के मुताबिक इस्तेमाल कर सकते हैं। अंडर्लाइन कलर इस option में आप अंडर्लाइन के मुख्तलिफ रंगों का इंतखाब कर सकते हैं अगर आपने रियाजी के सवालात या equation लिखनी हो और उसमें किसी की power या base value लिखनी हो तो आप सुपर्स्क्रिप्ट और सब्सक्रिप्ट इस्तेमाल कर सकते हैं अब हम आपको बताते हैं कि स्लाइड में स्पेल्चेक प्रोग्राम को किस तरह इस्तेमाल किया जाता है और जहां जरूरत हो वहाँ changes किस तरह की जाती हैं मसलन हम स्लाइड में कोई line लिखते हैं जैसे Virtual University of Pakistan इस line में university के spellings गलत हैं और इसके नीचे एक सुर्ख line भी आ गई है हम आपको बताते हैं कि किस तरह स्पेल्चेक प्रोग्राम को यूज करके ये spelling सही कर सकते हैं इसके लिए हम review tab में से spelling की command पर क्लिक करते हैं या keyboard पर मौझूद F7 की प्रेस करते हैं ये देखिए spelling की command पर क्लिक करने से हमारे सामने अपको हो गया है जिसमें सबसे उपर not in dictionary के नाम से एक option नजर आ रही है और इसके आगे एक बाक्स है जिसमें हमें वो spelling नजर आ रहे हैं जोके घलत है और इससे नीचे हमें change to के नाम से एक option नजर आ रही है जिसके आगे box में सही spellings दिये गए हैं और इसके नीचे हमें suggestions के नाम से एक option नज़रा रही है, जिसमें हमें सही spellings के बारे में suggestion दी जा रही है. अब हम अगर ये spelling ठीक करना चाहें, तो इसके लिए हमें change के नाम से एक button नज़रा रहा है. हम इस पर click करते हैं. चेंज के button पर click करते ही university के spelling ठीक हो जाते हैं और इसके नीचे से सुर्ख लाइन भी खत्म हो जाती है. इस तरह हम spell check program को यूज़ करके अपनी जरूरत के मताबिक spellings ठीक कर सकते हैं. इस lesson में हम आपको बताएंगे कि slide में मुख्तलिफ objects मसलन, lines, rectangle, circle वगेरा को किस तरह ड्रॉ किया जाता है. आप जान जाएंगे कि मुख्तलिफ objects में color किस तरह फिल किये जाते हैं और इनका size किस तरह चेंज किया जाता है. इन objects को move किस तरह किया जाता है और slide में chart किस तरह create किया जाता है. Draw the objects आईए हम आपको बताते हैं कि slide में different lines को किस तरह add किया जाता है. इसके लिए home tab में मौजूद drawing group में हमें ये option नजर आ रही है जिसकी मदद से हम slide में lines लगा सकते हैं. अब हम इन styles में से ये line style मुंतखिब करते हैं तो cursor की शकल change होकर plus sign की शकल इख्तियार कर लेती है. अब mouse की मदद से dragging करते हुए हम line लगा सकते हैं. अब हम आपको बताते हैं कि slide में lines को move किस तरह किया जा सकता है. इसके लिए सबसे पहले हम एक line को draw करके इसको select करते हैं. और इसके बाद mouse की मदद से line को पकड़ कर dragging करते हुए line को एक जगा से दूसरी जगा move करा सकते हैं. इसके इलावा keyboard पर मौजूद arrow keys की मदद से भी हम lines को select करने के बाद move कर सकते हैं. Change the line color and width अगर आप किसी shape का color change करना चाहते हैं या इसकी width में कोई modification करना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं. इसके लिए सबसे पहले हम एक rectangle को draw करके इसको select करते हैं. Home tab में drawing toolbar में हमें shape color के नाम से ये एक option नजर आ रही है जिसके आगे एक छोटा सा arrow बना हुआ है. जैसे ही हम इस arrow पर click करते हैं तो हमारे सामने मुख्तलिफ colors आ जाते हैं जिसमें से हम कोई भी color select करके rectangle के color को change कर सकते हैं. और अगर इसी तरह हम line की width में कोई modification करना चाहते हैं तो ऐसा कर सकते हैं. इसके लिए हम mouse की मदद से line पर double click करते हैं. लाइन पर double click करने से हमारे सामने format का tab open हो जाता है जिसमें से हम style shapes पर click करते हैं. इसमें हमें मुख्तलिफ style और width की option नजर आ रही है. किसी option को select करने से line की width और style बदल जाते हैं. इसके लिए home tab में drawing में हमें shape की option नजर आ रही है. मसलन अगर हम shape पर click करते हैं तो हमारे पास shape की एक menu खुल जाती है. यहां हम अपनी मर्जी की कोई भी shape सेलेक्ट करके slide में add कर सकते हैं. rotate और flip a drawn object in the slide. अब हम आपको बताते हैं कि slide में किसी भी object मसलन rectangle, circle, line बगेरा को rotate किस तरह किया जाता है? सबसे पहले हम इन में से कोई भी एक object मसलन rectangle draw करते हैं. यह देखिए rectangle को draw करने के बाद इसके इर्दगिर्द सुफेद दाइरे से बन गए हैं जिनकी मदद से rectangle को छोटा बड़ा किया जा सकता है. लेकिन इन सफेद दाइरों के इलावा सबसे उपर एक सबस दाइरा भी है जिसकी मदद से हम किसी भी object को rotate यानी घुमा सकते हैं. करसर इस दाइरे के करीब ले जाने से करसर की शकल change होकर एक गोल arrow की शकल इख्तियार कर लेती है. अब अगर आप mouse का बटन दबा कर रखते हुए इसको हरकत देंगे तो rectangle rotate होना शुरू हो जाएगी. अब हम आपको बताते हैं कि इन shapes यानी rectangle, circle वगेरा के attributes को किस तरह change किया जा सकता है. यानी इनमें color किस तरह फिल किये जाते हैं और इनकी line type यानी borders को किस तरह चेंज किया जाता है. अब अगर हम चाते हैं कि इसमें कोई color भी आ जाए तो इसके लिए drawing tool group में shape fill के नाम से ये एक option मौजूद है जिसके आगे एक छोटा सा arrow बना हुआ है. जैसे ही हम इस पर click करते हैं तो हमारे सामने मुख्तलिफ colors आ जाते हैं. अब हम इस में से कोई भी color select कर सकते हैं. मसलन हम blue color select करते हैं. ये देखिए, जैसे ही हमने blue color को select किया तो इस circle का रंग जो हमने draw किया है blue हो गया है. अब अगर हम चाहते हैं कि इस circle का style change हो जाए तो इसके लिए हम circle पर double click करते हैं. तो ribbon में format tab खुल जाएगा. अब आप shape styles में से कोई भी style select करके इस circle का style तबदील कर सकते हैं. इसका रंग, outline का रंग और effects लगा सकते हैं. ये देखिए, इन मुख्तलिफ options के जरिए हम किसी shape को किस तरह change कर सकते हैं. Create an organizational chart चार्ट एक ऐसा tool होता है, जिसके जरिए हम अपने data को graphically दिखा सकते हैं. चार्ट के जरिए आप अपने audience को numbers और figures के पुशीदा मतलब और उन में मवासना करवा सकते हैं. सबसे पहले हम आपको थोड़ा सा चार्ट के मुक्तलिफ एक्साम के बारे में बताते हैं. ये तमाम किस्म के चार्ट आपको पावर पॉइंट में मुयस्सर हैं और उन्हें आप अपनी जरूरत के मुताबक इस्तेमाल कर सकते हैं. अब चार्ट के मुक्तलिफ हिस्सों के बारे में आपको बताते हैं. टाइटल आफ दे चार्ट यानी चार्ट का टाइटल. वर्टिकल एक्सिज इसको आम तोर पर वाई एक्सिज का नाम भी दिया जाता है. डेटा सीरीज ये हिस्सा आपके चार्ट में मौजूद डेटा पॉइंट को जाहिर करता है. लेजन्ड इसमें आप अपने चार्ट में दिये गए डेटा के बारे में कुछ एहम मालूमात लिखते हैं. और ये आम तोर पर एक्स एक्सिज के बारे में होता है कि कौन सा डेटा किस कैटिगरी में आता है और चार्ट में क्या स्केल इस्तमाल किया गया है वगेरा. अब हम आपको बताते हैं कि स्लाइड में चार्ट किस तरह क्रियेट करते हैं. इसके लिए हम Insert के टैब पर क्लिक करते हैं. Insert के टैब में हमें Illustration का ग्रुप नज़रा रहा है. इसमें हमें Chart की Option नज़रा रही है. जैसे ही हम इस Chart Option पर क्लिक करते हैं, तो हमारे सामने एक और Dialog Box ओपन हो जाता है. ये Insert Chart का Dialog Box है. इसमें बाएं जानेब हमें मुख्तलिफ Templates नज़रा रहे हैं और दाएं जानेब हमें हर Templates से मुतालिका Style नज़रा रहा है. इस Template Menu में से अपनी जरूरत के मुताबिक कोई से Style सिलेक्ट करें और OK का बटन दबा दें. आपका मतलूबा चार्ट स्लाइड पर Insert हो गया है. अब हम इसमें Text लिखते हैं. इसको Resize और इसकी Location भी तबदील कर सकते हैं. इसके लिए हम Insert के टैब में से चार्ट की Command पर क्लिक करके एक चार्ट बनाते हैं. और अगर हम इस चार्ट की टाइप को चेंज करना चाहते हैं, तो इसके लिए हम इस पर Right Click करते हैं. Right Click करने से आपके सामने एक Dialog Box ओपन हो गया है. इस Dialog Box में से हम चार्ट टाइप को चेंज कर सकते हैं. मसलन, Column Chart, Bar Chart, Line Chart, Pie Chart वगेरा. आप इसमें से जो चाहे वो टाइप सेलेक्ट करें और OK के बटन पर क्लिक कर दें. मसलन, हम इसमें से Pie Chart पर क्लिक करते हैं. ये देखिए, Pie Chart पर क्लिक करने से बार चार्ट तबदील होकर Pie Chart हो गया है. इस तरह हम मुख्लिफ किस्म के चार्ट स्लाइड में बना सकते हैं. पहले हम आपको बताते हैं कि Image का Size किस तरह चेंज किया जाता है. जब भी हम कोई Image अपनी स्लाइड में इंसर्ट करते हैं, तो उसके गिर्द सफेद दाइरे से बन जाते हैं. और जैसे ही हम करसर इन दाइरों के करीब ले जाते हैं, तो करसर की शक्ल चेंज हो जाती है. अब हम जिस तरफ से Image का Size चोटा या बड़ा करना चाहते हैं, वो कर सकते हैं. यानि करसर की मदद से इन एरों को पकड़के ड्रैग करने से Image को चोटा या बड़ा कर सकते हैं. और अगर हम Image को Move करना चाहते हैं, तो माउस से ड्रैग करते हुए इसको एक जगा से दूसरी जगा Move कर सकते हैं. या Image को Select करके, कीबोर्ड पर मौजूद arrow keys की मदद से भी Image को Move किया जासे हैं.